नमस्कार मित्रों, आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। मैं हूं आपका मित्र चंद्रशेखर और इस समय मैं उपस्थित हूं प्रयागराज में, जो बसा है ganga yamuna के संगम तट पर। शायद ही आप में से कोई ऐसा हो जिसे प्रयागराज के विषय में जानकारी न हो। संभव है आप अनेक बार प्रयाग आए भी हों और जैसा कि आप जानते हैं, प्रयाग जाना जाता है अपने लोकप्रिय संगम और माघ मेले के लिए। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको प्रयाग के कुछ ऐसे क्षेत्रों में लेकर चल रहा हूं जो प्रयाग संगम से थोड़ा अलग है। वीडियो के अंत में हम संगम की तरफ भी चलेंगे और यमुना जी के दर्शन भी करेंगे, लेकिन संगम रेती पर लगने वाले माघ मेले में हम एक अलग वीडियो में चलेंगे जो आपको कल या परसों देखने को मिलेगा। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि आज मैं जिनके साथ भ्रमण कर रहा हूं वो हैं मेरे मित्र और बड़े भाई रवि रंजन सिंह जी, जो कि प्रयागराज उच्च न्यायालय में अधिवक्ता हैं। आज इन्होंने कहा है मुझे प्रयाग के उस हिस्से में ले चलेंगे जहां मैं कभी नहीं गया, और सचमुच मैं इन क्षेत्रों में जहां अभी भ्रमण कर रहा हूं कभी पहले नहीं आया था। अभी हम जिस क्षेत्र में भ्रमण कर रहे हैं यहाँ एक गांव है जिसके बारे में इन्होंने बताया कि कुछ वर्ष पूर्व इंडिया टुडे ने इस गांव को कवर करते हुए लिखा था कि यहाँ अधिकांश जुड़वा बच्चे ही पैदा होते हैं। Prayagraj Air Force station नजदीक में ही है और Air Force स्टेशन के नजदीक ही यह गांव है जहां की मिट्टी पानी हवा में कुछ ऐसा है कि यहां के पशु और मनुष्य अधिकांश जुड़वा बच्चों के लिए बाध्य हैं। यहां के अधिकांश पशुओं को जुड़वा बच्चे होते रहते हैं। यह एक सत्य है और इतना कठोर सत्य है कि यहाँ के मूल निवासियों की तो छोड़िए, यहाँ पर पोस्टिंग पाने वाले अनेक अधिकारियों को भी यहाँ से जुड़वा संतान प्राप्त करके लौटते हुए देखा गया है। इस चमत्कार के विषय में किसी दिन अलग से एक अलग वीडियो बनाया जाएगा और हो सका तो गांव के कुछ जुड़वा लोगों से साक्षात्कार भी कराया जाएगा। फिलहाल चलते हैं यहां से आगे संगम की तरफ। अभी जिस क्षेत्र से हम गुजर रहे हैं उसका नाम है झलवा, और ये जो बाउंड्री आप देख पा रहे हैं सड़क के दोनों तरफ, ये ट्रिपल I I T का परिसर है। उन्नीस सौ अंठानवे में तत्कालीन मानव संसाधन मंत्री श्री मुरली मनोहर जोशी के प्रयासों से भारत सरकार ने इस परिसर की नींव रखी थी और प्रयागराज उस समय जोशी जी का निर्वाचन क्षेत्र हुआ करता था। दो हज़ार चौदह में ट्रिपल I T act के पास होने के बाद चार अन्य संस्थानों के साथ इसको भी राष्ट्रीय महत्व के संस्थानों में सूचीबद्ध कर दिया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट परिसर आप, परिसर आप देख रहे हैं।
इसी मार्ग पर थोड़ा और आगे हम आए हैं तो यहाँ ये निर्माण कार्य होता हुआ दिख रहा है। यह एक नया परिसर बन रहा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय का, जो कि देश का सत्ताईसवां विधि विश्वविद्यालय है। इसी परिसर के साथ बन रहा है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए आवासीय परिसर, जैसा कि भाई साहब ने मुझे बताया। और जल्द ही इसी परिसर क्षेत्र में, इसी क्षेत्र में परिसर से आसपास कहीं एक बड़ा बस अड्डा मूर्त रूप लेता हुआ दिखेगा, जो शहर के बीचों बीच स्थित सिविल लाइन बस अड्डा का स्थान ले लेगा। तो इस प्रकार शहर के अंदर जो भीड़ भाड़ होती थी उसको कम करने में मदद मिलेगी। अभी शहर में चलते हुए हमें कुछ नए फ्लाईओवर भी बनते हुए दिखे हैं, जो आगामी कुंभ की भीड़ के प्रबंधन में सहायक हो सकते हैं और इसी के लिहाज से उन्हें बनाया भी जा रहा है। और साथ ही प्रयागराज शहर के दूरगामी चौमुखी विकास का भी मार्ग प्रशस्त करेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो शहर के इस प्रकार घूमते घूमते अभी हम शहर से बाहर आ गए हैं। अब यमुना के किनारे, और ये जो पुल आप देख रहे हैं इसे कहते हैं पुराना पुल। अंग्रेजों के समय के बनवाए इस पुल में एक भी वेल्डिंग कार्य या एक भी नट बोल्ट नहीं है। पूरा का पूरा पुल रिपीट पर टिका हुआ है और यह एक द्वितलीय पुल है। इसमें नीचे सड़क मार्ग और ऊपर रेल मार्ग है। तो इस पुल के बगल में एक नया पुल यमुना नदी पर बना हुआ है सड़क के लिए, उसको नया नैनी पुल कहते हैं और इस वाले को पुराना नैनी पुल कहते हैं, क्योंकि ये नैनी क्षेत्र को शहर से जोड़ता है और पुराने पुल पर यातायात के दबाव को कम करने के लिए जो नया वाला पुल है उसे बनाया गया था। इसको दो हज़ार चार में बनाया गया। तो हम उस नए वाले पुल पर भी चलेंगे, लेकिन उससे पहले हम यमुना के दूसरे तरफ के से जो prayag sangam क्षेत्र दिखता है उस तरफ से चल करके देखने का प्रयास करेंगे कि वहां से prayag sangam कैसा दिखता है, क्योंकि पहले मैं जब भी आया हूं तो prayag रेती पर सीधे पहुंचा हूं, यमुना के दूसरे साइड कभी गया नहीं। तो आज चलते हैं वहां और आपको भी दिखाते हैं वहां से prayag sangam कैसा लगता है। और माघ मेले को भी देखने का प्रयास करेंगे। अभी magh mela लगा हुआ है। तो ये पुराना पुल जो है नैनी क्षेत्र को prayag शहर से जोड़ता है, इसलिए इसे पुराना नैनी पुल कहते हैं, जैसा मैंने नहीं बताया। और इस पुल पर अब भारी वाहनों का आवागमन वर्जित कर दिया गया है, क्योंकि पुल बहुत पुराना हो गया और कमजोर हो चुका है। तो इस पुल को पार करके जैसे ही हम यहाँ बाहर आए हैं तो यहाँ से नैनी क्षेत्र शुरू हो जाता है और यहाँ ये लगता है फूलों की मंडी लगती है। ये प्रयागराज नगर की सबसे बड़ी फूलों की मंडी है। किसी भी बड़े आयोजन के लिए लोग यहीं से फूल खरीद कर ले जाना पसंद करते हैं, क्योंकि छोटे छोटे व्यापारी भी यहीं से फूल खरीदते हैं और शहर में जाकर छोटी दुकानों पर बेचते हैं तो वो महंगा हो जाता है। तो यहाँ सस्ता फूल मिल जाता है लोगों को। तो अब हम शहर से बाहर आ गए हैं बिल्कुल नैनी क्षेत्र में, और यहाँ यमुना नदी की तरफ अब हम बढ़ रहे हैं। और सामने अभी ये जो नदी आप देख रहे हैं यही है यमुना नदी।
सामने नदी के उस पार नजर आ रहा है मुगल शासक अकबर का बनवाया allahabad किला, जो कि यहाँ से कुछ ही दूरी पर है और संगम उस किले से थोड़ी सी दूरी पर है। सामने नजर आ रहा है संगम। थोड़ी आगे दूसरी तरफ से आती हुई दिख रही है देव नदी ganga, और यहीं पर दोनों का संगम होता हुआ दिख रहा है। इन दो महान नदियों के संगम के कारण ही इस स्थान का नाम प्रयागराज पड़ा है और सृष्टि के सभी प्रयागों में इसे श्रेष्ठ माना जाता है, इसीलिए इसको प्रयागराज कहा गया है। prayag, जैसा कि आप शायद जानते होंगे, नदियों के संगम स्थल को कहा जाता है। तो अभी हम आ चुके हैं संगम के बिल्कुल पास, यमुना नदी के अरैल घाट पर। सामने दोनों नदियों का जल मिलता हुआ साफ साफ देख पा रहा हूं मैं। कैमरे पर आपको पता नहीं कितना दिख रहा होगा या नहीं। मां यमुना का श्याम वर्ण का जल, मां ganga का स्वर्ण वर्ण का जल, ये आपस में मिल रहे हैं। उस पार संगम रेती पर वार्षिक magh mela लगा हुआ है। कुछ तंबू इस पार भी लगे हुए हैं, इस पार भी कुछ श्रद्धालु हैं। घाट पर चारों तरफ स्वच्छता दिख रही है। नाव वाले हमसे पूछ रहे हैं कि संगम तक जाने के विषय में नाव से चलेंगे या नहीं, लेकिन आज हम नौका यात्रा करने के मूड में बिल्कुल नहीं हैं। समय कम है और अभी प्रयागराज के अनेक स्थानों का भ्रमण भी करना है, तो आज हम यहीं से वापस लौटेंगे। नौका विहार नहीं होगी आज, किसी और दिन आपको नौका विहार कराएंगे। और इस तट के ऊपर अनेक मंदिर और मठ हैं, तो आज मैंने सोचा है कि एक दो मंदिरों का दर्शन करें या फिर एक दो मठों के अंदर जाएं, तो आपको भी दिखाते हैं। अभी अरैल घाट से लगे हुए इस सड़क के ऊपर जितने भी मठ मंदिर मिलते हैं, यमुना की जो तटरेखा है इसके साथ साथ चलते हुए ये जो मार्ग है इसको अरैल मार्ग कहते हैं और इस मार्ग पर अनेक महत्वपूर्ण मंदिर और मठ हैं। कुंभ के दिनों में यहाँ बहुत भारी भीड़ होती है। माघ मेले के विशेष snan पर्वों पर भी यहाँ भीड़ होती है, लेकिन जगह जगह कुछ सेल्फी पॉइंट भी बनवाए गए हैं अभी सरकार के द्वारा ये नदी के तट पर। यहाँ से लोग सेल्फी वगैरह लेते हैं, फोटो लेते हैं, संगम का दृश्य देखते हैं। यहाँ से खड़े होकर देखने पर दोनों नदियों का जो संगम है, उनका जो दो रंग का जल आपस में मिलता हुआ दिखता है, बड़ा सुंदर लगता है। यहाँ से देखा जा सकता है। मेले के दिनों में लोग यहाँ से सेल्फी लेना पसंद करते हैं, भीड़ लगी रहती है यहाँ पे। आगे बढ़ने पर हमें यह एक समाधि स्थल सा दिख रहा है। ये महेश योगी जी का समाधि स्थल है। तो अभी हम चलते हैं और देखते हैं ये समाधि स्थल का आज थोड़ा इनके अंदर क्या बना है, कैसे बना है, और आपसे इसके विषय में चर्चा करते हैं। तो ये समाधि स्थल है महर्षि महेश योगी जी का। महर्षि महेश योगी के नाम से प्रसिद्ध होने वाले श्री महेश प्रसाद वर्मा का जन्म बारह जनवरी उन्नीस सौ अठारह को आज के छत्तीसगढ़ राज्य में हुआ था। उस समय वो छत्तीसगढ़ नहीं था। उन्होंने allahabad विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ बयालीस में भौतिकी में स्नातक किया और वर्ष करीब करीब तेरह चौदह वर्ष तक उन्होंने शंकराचार्य स्वामी ब्रह्मानंद सरस्वती के सानिध्य में शिक्षा ग्रहण की। ज्योतिर्मठ के शंकराचार्य थे। अनेक वर्षों तक हिमालय में तपस्या वगैरह भी करते रहे। बाद में वे ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन अथवा भावातीत ध्यान जिसको कहते हैं हिंदी में, उसके लिए विश्व भर में प्रसिद्ध हुए और दुनिया के अनेक देशों में उनके अनुयायी भी हुए और आज भी हैं। अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के बाद उन्नीस सौ अड़सठ में एक रॉक ग्रुप है बीटल्स नाम का, शायद आप जानते हो, वो ग्रुप इनके आश्रम में आया और उसके बाद वो इनके अनुयायी बने, ग्रुप के सदस्य जो थे। उनके शिष्यों में पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी से लेकर आध्यात्मिक गुरु दीपक चोपड़ा तक का नाम आता है। तो अपनी विश्व यात्रा का प्रारंभ उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में अमेरिका से किया था और ये जो महर्षि महेश योगी थे, इनके दर्शन का आधार था कि जीवन परमानंद से भरपूर है और मनुष्य का जन्म इसका आनंद उठाने के लिए हुआ है, तो मनुष्य को इसका आनंद उठाना चाहिए। और इनका ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन जो था वो एक आंदोलन की तरह आगे बढ़ा, काफी पॉपुलर हुआ उस जमाने में। तो टेलीविजन के शुरुआती दिनों में इन्होंने टेलीविजन पर भी कई बार दर्शन दिए, इनके कई सारे प्रसारण टेलीविजन पर आते थे और अक्सर इनको हंसते हुए देखा गया, ही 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 करके हंसते थे। तो इनके जो भक्तगण थे या जो भी दर्शक थे, उन लोगों ने इनको धीरे धीरे एक निक नेम दिया, एक नाम दे दिया गिगलिंग गुरु का, ये खिताब दे दिया इनको। इनको गिगलिंग गुरु के भी नाम से जाना जाता था। लेकिन उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ सत्तर के दशक में ये बीटल्स, बीच बॉयज और बाकी बड़ी बड़ी हस्तियों के आध्यात्मिक गुरु जो थे, इनको कई बार बदनामी और विवादों ने भी घेरा। उन्होंने उन्नीस सौ बानवे में नेचुरल लॉ पार्टी की स्थापना भी की, जिसने अनेक देशों में तब चुनाव भी लड़ा था, अनेक देशों में, राज्यों में नहीं। इन्होंने एक करेंसी, एक मुद्रा का भी स्थापना की, उस मुद्रा का नाम था राम, और वो मुद्रा दुनिया के कई देशों में उसको मान्यता भी प्राप्त थी और शायद आज भी नीदरलैंड में उसको कानूनी मान्यता प्राप्त है। सन दो हज़ार में उन्होंने अपने N G O global country of world peace की स्थापना की, जिसके माध्यम से दुनिया भर में फैले अपने मठों और संपत्तियों का संचालन करते रहे। और सन दो हज़ार आठ में काफी बुजुर्ग होने के बाद उन्होंने अपने सभी प्रशासनिक दायित्वों से संन्यास ले लिया। जीवन से पहले ही संन्यास ले चुके थे, अब जो प्रशासनिक कार्य कर रहे थे अपने मठों में उससे भी संन्यास ले लिया। और इसके तीन हफ्ते बाद पांच फरवरी दो हज़ार आठ को शरीर त्याग कर दिया उन्होंने और अपने पीछे छोड़ गए एक बहुत बड़ी विरासत, अनेक देशों में बिखरी हुई संपत्ति, जिसके रख रखाव की जिम्मेवारी सुनने में आता है कि अब उनके परिवार के कुछ सदस्यों और शिष्यों पर है। लेकिन जब पिछले जब इनके इस मठ में हम आए हुए हैं, इनके मठ तो नहीं, इनकी समाधि स्थल पर हम आए हुए हैं, तो इनके समाधि स्थल का भ्रमण करके हम देख रहे हैं यहाँ पे एक गार्ड और एक दो कर्मचारी या चार कर्मचारी मुश्किल से होंगे, और इसके अतिरिक्त कुछ सेल्फी प्रेमी जोड़े लगे हुए हैं, अपनी अंतरंगता में लीन हैं। और गार्ड और कर्मचारियों को सिर्फ इतना पता है कि किसी व्यक्ति की समाधि है, इसके अतिरिक्त उन्हें कुछ खास नहीं पता है उनके विषय में। और प्रेमी जोड़ों को भी ये नहीं पता है कि ये किसकी समाधि स्थल पर आए हुए हैं, उनको सिर्फ अच्छे फोटो से मतलब है। और जहां तक इस समाधि स्थल पे हो रहे निर्माण कार्य का हालचाल है, तो ये किसी कारणवश ऐसा लगता है कि होते होते बीच में रुका हुआ है। एक बड़ी जर्जर सी क्रेन खड़ी है, लगता है कि किसी भी समय ये बड़ी वाली बिल्डिंग पर गिर सकती है, मुख्य भवन पर गिर सकती है। और जहां तहां ये जो पत्थर ला के रखे गए हैं, कुछ तराशे हैं, कुछ अनगढ़ हैं, ये पड़े हुए हैं, ऐसा लगता है कि इस प्रतीक्षा में कि इनको कहीं लगाया जाएगा। तो एक बात अच्छी लगी इस परिसर के विषय में कि स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा गया है, जैसे भी हो। हालांकि परिसर बड़ा है, जमीनें खाली पड़ी हैं और इन खाली जमीनों पर उद्यान का विकास होना निर्धारित था, जो कि नहीं हो सका है। कुल मिलाकर धीरे धीरे महर्षि की बनवाई इस संपत्ति पर ऐसा लगता है अव्यवस्था हावी हो रही है। और आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है। अब आपको प्रतीक्षा करनी होगी हमारे अगले वीडियो का, जिसमें हम आपको prayag के अपने आगे की यात्रा के विषय में बताएंगे और हो सका तो आपको जल्द ही संगम तक भी ले चलेंगे। संगम रेती पर लगे हुए माघ मेले में आपको घुमाएंगे। तब तक के लिए दीजिए अपने मित्र चंद्रशेखर को अनुमति। मिलेंगे जल्द एक नए वीडियो में। और चैनल को आपने जो अब तक प्यार दिया है उसके लिए बहुत धन्यवाद। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो कृपया सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और खूब जमकर शेयर करें ताकि दूसरे लोगों को भी ये वीडियोस देखने का मौका मिले। और आपसे मैं लेता हूं विदा। हर हर mahadev.